नमस्कार, आप देख रहे हैं next9news political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। राजस्थान विधानसभा की 200 सीटों में से 34 एससी और 25 एसटी सीटों पर कांग्रेस का दबदबा रहा है। इस बार पार्टी ने 70% टिकट नए चेहरों के देने की योजना बनाई है। इसकी वजह ये है कि जनता स्थानीय विधायकों से बेहद नाराज है, सरकार से नहीं। ऐसे में कांग्रेस के रणनीतिकारों ने अपने परंपरागत गढ़ को बचाने के लिए रिजर्व सीटों पर मौजूदा कांग्रेस विधायकों के टिकट काटे जा सकते हैं। बता दें कि राजस्थान में 2018 के चुनाव में कांग्रेस को रिजर्व सीट पर बम्पर जीत मिली थी। 2018 के विधानसभा चुनाव में आरक्षित 59 विधानसभा सीटों में बीजेपी को केवल 21 सीटों पर ही जीत मिली, लेकिन इस बार बीएसपी और हनुमान बेनीवाल की आरएलपी इन सीटों में कांग्रेस का खेल बिगाड़ सकती है। कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेताओं के मुताबिक इस बार कांग्रेस एससी एसटी रिजर्व सीटों पर ज्यादातर नए चेहरों को मौका देगी। ये एक्सरसाइज इसलिए भी की जा रही है ताकि नए चेहरे को इन समुदायों से मौका देकर पार्टी को मजबूत किया जाए। ऐसे में इन सीटों पर लंबे समय से जो लोग चुनाव लड़ते आ रहे हैं उनमें से 70% से ज्यादा के टिकट कट सकते हैं। सिर्फ कुछ कद्दावर नेताओं की सीटों को छोड़ दिया जाए तो बाकी एससी एसटी सीटों पर नए चेहरे को ही पार्टी टिकट देगी। जामवा, रामगढ़, बस्सी, राजगढ़, लक्ष्मणगढ़, डोडा भीम, सापोत्रा और ऐसे कई अन्य जगह जो है वो इसमें शामिल है। लीडरशिप डेवलपमेंट मिशन के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर डॉक्टर शंकर यादव ने बताया कि यूआईटी ऑडिटोरियम कोटा में एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर के राजू और अनुसूचित जाति विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजेश लिलोठिया के सानिध्य में कार्यशाला आयोजित हुई। इसमें बूंदी, कोटा, झालावाड़ और बारां जिलों के करीब 1200 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। उन्होंने कहा कि मिशन 59 के तहत राजस्थान की सभी आरक्षित सीटों को जीतने के लिए हाड़ौती की धरती से योजना बनाई गई। प्रदेश की 34 एससी और 25 एसटी सीटों पर फोकस रहा। उन्होंने कहा कि इन सीटों पर नए नेता, ऊर्जावान कार्यकर्ता तलाशे जा रहे हैं। इन लोगों को चुनाव में मौका दिया जाएगा। इस रिपोर्ट में फिलहाल बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9politicalbyte।